Hello dear students and friends, मैं धर्मेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने favourite YouTube channel SD career पर। आज हम पढ़ेंगे linear race से रिलेटेड क्वेश्चन। हमने जो प्रीवियस क्लास में पढ़े थे सर्कुलर रेस वाले क्वेश्चन थे और 2023 के प्री में आपके दो चार दस क्वेश्चन जो है जितने भी पूछे गए, हर सेट में दो चार क्वेश्चन आए हैं, तो आपके जितने भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं आज की क्लास में हम उन सबका खात्मा करेंगे जो linear race से क्वेश्चन आए हैं। रेखिक गति, जैसे दौड़ जो है वो दो तरह से होती है, एक तो वृत्ताकार सर्कुलर होती है और एक लीनियर होती है। तो आज हम linear race वाले क्वेश्चंस पढ़ेंगे जिनमें एक सीधी रेखा में जो आपके धावक हैं वो दौड़ते हैं। तो आज की क्लास में 2023 देखो SSC CGL 2023 में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं को मैंने टारगेट किया है और लेटेस्ट ज्यादातर linear race से यही क्वेश्चंस बनते हैं जो मैंने आज की क्लास में लिए। कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी लिए जो बनने की संभावना है वो भी मैंने आज की क्लास में ले लिए। ठीक है बच्चों, तो चलो शुरू करते हैं आज की कहानी को। देखो linear race में सबसे पहले थोड़ी सी एक बात आपको ध्यान रखनी है, linear race रेखिक दौड़, यहाँ पर यह ध्यान रखना है आपको स्टार्ट, शुरुआत। जब हम किसी भी व्यक्ति को linear race में शुरुआत देते हैं, स्टार्ट देते हैं, इसका मतलब उस व्यक्ति को अपने से इतना आगे खड़ा करेंगे जितना उसे स्टार्ट दे रहे हैं। चाहे हम 10 मीटर का स्टार्ट दे रहे हैं तो उसे 10 मीटर आगे खड़ा करेंगे, अगर 20 मीटर का स्टार्ट देना है तो उसे 20 मीटर आगे, 50 मीटर आगे, जितना स्टार्ट दे रहे हैं उतना मीटर आगे उसको हम खड़ा करेंगे। तो जैसे मान के चलो एक 100 मीटर की रेस है, 100 मीटर रेस है, तो उसमें बी को अगर हमने 20 मीटर आगे खड़ा किया है तो इसका मतलब हमने बीस, बी को 20 मीटर का स्टार्ट दिया है। जो ए है इसने बी को 20 मीटर का स्टार्ट दिया है। इस स्टार्ट का मतलब, शुरुआत का मतलब ये होता है। ठीक है डियर, तो चलो क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्या कहा गया इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे जरा। इसमें कहा है 15 मीटर की एक रेस में एक्स वाई को 100 मीटर से और जेड 240 मीटर से हराता है, तो उसी रेस में वाई जेड को कितनी दूरी से हराएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत पूछा जाता है। In a 1500 meter race, X beats Y by 100 meters and Z by 240 meters. By what distance will Y beat Z in the same race? तो इसी रेस में आपको ये कितने से हराएगा, ये क्वेश्चन ये समझ लीजिए एसएससी का पैक क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है आपसे। तो देखो बेटा कैसे सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को। एक्स वाई को 100 मीटर से हराता है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक्स रेस को शुरू करके खत्म कर देता है, तब वाई उससे 100 मीटर पीछे रह जाता है। तो देखो मैं कंसेप्चुअली समझाऊंगा, वैसे तो हम क्वेश्चन को बहुत जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन कंसेप्चुअली समझो पहले। जैसे उसने कहा कि एक्स वाई को 100 मीटर से हराता है, तो इसका मतलब क्या है, 1500 मीटर की दौड़ में आपकी दौड़ है बच्चे 1500 मीटर, ध्यान से समझना सभी बच्चे, 1500 मीटर की दौड़ में और एक्स वाई को 100 मीटर से, तो एक्स वाई को 100 मीटर से हराने का मतलब क्या है कि एक्स को भी आपने यहां से स्टार्ट किया, वाई को भी आपने यहां से स्टार्ट किया, दोनों यहां से दौड़े और एक्स ने रेस को फिनिश कर लिया। लेकिन जब एक्स ने रेस को फिनिश किया है, वाई फिनिश नहीं कर पाएगा, वाई पीछे रह जाएगा। और कितना मीटर पीछे रह जाएगा, 100 मीटर। तो 100 मीटर पीछे रह जाएगा, इसीलिए यहां पर किया गया, कहा गया है कि एक्स वाई को 100 मीटर से हराता है।
तो 100 मीटर से हराने का मतलब है कि जब एक्स रेस को फिनिश कर लेता है उस समय वाई उससे 100 मीटर पीछे रह जाएगा। इसका मतलब यहाँ से मैं एक निष्कर्ष निकाल सकता हूँ कि जितने समय में एक्स स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ पहुँचा है उतने समय में वाई यहाँ से यहाँ पहुँचा है। टोटल 1500 मीटर की रेस है, ये 100 मीटर है, तो इधर दूरी कितनी हो जाएगी भाई, 1400 मीटर हो जाएगी। इसका मतलब ये कह सकता हूँ मैं कि जितने समय में x 1500 मीटर चलता है उतने समय में y कितना चलता है, 1400 मीटर। जितने समय में x 1500 मीटर चलता है उतने समय में y कितना चलता है, 1400 मीटर। और z को 240 मीटर से हराता है, तो z को 240 मीटर से हराता है, इसका मतलब z 240 मीटर पीछे रह जाएगा। ऐसे ही मान के चलो यहीं से आप z को शुरू कर देते तो z इससे 240 मीटर पीछे रह जाता, तो 240 मीटर पीछे रह जाता। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर x और z में रिलेशन देखें तो x जितने समय में 1500 मीटर चल सकता है z इससे 240 पीछे रह जाएगा। मतलब z आपका चल सकता है, इसमें से 240 घटा दीजिए 1260। Z कितना चल सकता है, 1260। तो ये 1500 मीटर की अगर दौड़ है तो उतने ही समय में y चल सकता है 1400 और z सकता है 1260। अब हमें बताना है कि बताइए भाई इस रेस में y z को कितने मीटर से हराएगा, y z को कितने मीटर से हराएगा। तो देखना y जितने समय में 1400 चलता है उतने में ये 1260 चलता है, तो y z को कितने मीटर से हरा देगा, तो 14 में से 160 को हरा दो, 140 मीटर से हरा देगा। लेकिन y z को 140 मीटर से 1400 मीटर में हराएगा। उसने पूछा है इसी रेस में, मतलब 1500 मीटर में, तो बस कर दीजिए। तो इसका मतलब 1400 मीटर की रेस में 140 मीटर से हराता है, तो 140 मीटर से हराता है 1400 मीटर में। तो बताओ भाई 1500 मीटर में कितने से हराएगा, तो 1500 मीटर में कितने से हराएगा उसे एक्स मान लो। तो इससे कैंसिल आउट करेंगे 10 बार, 10 से 10, एक्स बराबर आ जाएगा 150। इसका मतलब 150 मीटर से हराएगा, 150 मीटर से हटाएगा। Option C is the correct answer of this question. ये आपका सीजीएल दो हजार, सीजीएल 2023 जो लेटेस्ट प्री हुआ है उसमें पूछा गया क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, नहीं है तो आप इसको चेक करके देख सकते हो। ये क्वेश्चन सीजीएल 2023 के प्री में पूछा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा 240। लेकिन देखो ये ग्राफ मैंने आपको समझाने के लिए बनाया है। अगर आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व कर रहे हो तो एग्जाम में सॉल्व करने के लिए आपको ये ग्राफ ग्राफ नहीं बनाना भाई। देखो एग्जाम के लिए मैं आपको इतना शॉर्टकट बनाना है कैसे क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व करना है। तो देखो एग्जाम की अप्रोच क्या होनी चाहिए वो भी हम साथ में लेके चलेंगे। कंसेप्ट भी क्लियर होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन अगर थोड़ा सा उसने घुमा दिया तो हम फंसने नहीं चाहिए। उसके अलावा हमें एग्जाम की अप्रोच भी पता होनी चाहिए। तो देखो एग्जाम में कैसे करना है, देखो 1500 मीटर में एक्स वाई को 100 मीटर से हरा रहा है और जेड को 240 से। तो देखो एक्स वाई को 100 मीटर से हरा रहा है तो वाई 100 मीटर पीछे रह जाएगा, जेड 240। तो आप ये देखो वाई से जेड कितना पीछे रह जाएगा, तो वाई से जेड रह जाएगा भाई 240 माइनस सौ इक्वल टू एक सौ चालीस, तो 140 मीटर पीछे रह जाएगा। लेकिन कितनी रेस में रहेगा, वाई 100 मीटर पीछे था तो 1500 में 100 मीटर पीछे था, तो वाई ने कितनी दूरी तय करी, 1400 मीटर।
तो 1400 मीटर दूरी वाई ने तय करी, उसमें जेड इससे 140 मीटर पीछे रह गया। तो इसका मतलब उसने पूछा 1500 मीटर में कितना पीछे रह जाएगा। तो एक मीटर में निकालेंगे तो 140 बटे चौदह सौ, अगर 1500 मीटर में निकालेंगे तो मल्टीप्लाई 1500 खत्म। देखो 140 से 110 से 10 आंसर आ जाएगा 150। एग्जाम की अप्रोच में आपको ग्राफ बनाने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, आपको शॉर्टकट से शॉर्टकट क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। रेस का एक और बेहतरीन क्वेश्चन आप सभी के लिए। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ सही बच्चे, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, पढ़िए जरा। 1170 मीटर की दौड़ में रमन पैंसठ सेकंड से अंतिम बिंदु पर पहुंचता है, मतलब पैंसठ सेकंड में पहुंचता है, और मोहन 90 सेकंड में अंतिम बिंदु पर पहुंचता है। तो रमन मोहन को कितनी दूरी से हराता है? इसमें कहा है in a race of 1170 metres Raman reaches the finishing point in 65 seconds and Mohan reaches the finishing point in 90 seconds. By what distance does Raman beat Mohan? बताइए प्यारे बच्चों, राम राम राधे राधे डियर स्टूडेंट्स। तो बच्चे बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो चलो समझ लेते हैं इस चीज को। तो 1170 मीटर की रेस है, रमन पैंसठ सेकंड में अंतिम पहुंच जाता है और मोहन पहुंचता है 90 सेकंड में। तो रमन इसको 1170 मीटर की रेस को रमन कंप्लीट कर लेता है आपका कितने में भाई, पैंसठ सेकंड में। समझना बात को ध्यान से, बिल्कुल कंसेप्ट को समझना। और जो मोहन है वो आपका 90 सेकंड में कंप्लीट कर लेता है, 90 सेकंड में कंप्लीट कर लेता है। तो इसका मतलब समय किसको ज्यादा लग रहा है, तो समय ज्यादा लग रहा है मोहन को, इसका मतलब ये रेस हारेगा। और समय किसको कम लग रहा है, रमन को, इसका मतलब ये रेस जीतेगा। और इसको पैंसठ सेकंड का समय लग रहा है, रमन को पैंसठ सेकंड का समय लग रहा है और मोहन को 90 सेकंड का समय लग रहा है अंतिम बिंदु तक पहुंचने में। तो मोहन कितनी दूरी से हारता है ये पूछा है। तो भाई देखो, अगर इसको पैंसठ सेकंड लग रहा है, इसको 90 सेकंड लग रहा है, तो ये तो मैं डायरेक्ट कह सकता हूं कि मोहन कितने सेकंड से हारेगा। तो 90 में से अगर मैं पैंसठ को घटा दूंगा तो मोहन 25 सेकंड से हारेगा। मोहन कितने सेकंड से हारेगा, 25 सेकंड से, 25 सेकंड से। तो देखो पहले मैं आपको समझाऊंगा तो ग्राफ बना के समझाऊंगा। जैसे यहां से लेके यहां तक रेस है बच्चों, तो मान के चलो 1170 मीटर की रेस है, तो होगा क्या, अगर रमन रमन और मोहन दोनों यहां से दौड़ते हैं, रमन भी यहां से दौड़ता है, मोहन भी यहां से दौड़ता है, तो पैंसठ सेकंड में क्या होगा, पैंसठ सेकंड में रमन तो पहुंच जाएगा, रेस को फिनिश कर देगा, लेकिन मोहन पैंसठ सेकंड में पीछे रह जाएगा। मतलब अगर हम पैंसठ सेकंड में चली दूरी देखें मोहन के द्वारा, तो मोहन पैंसठ सेकंड में यहां पाएगा, जब सॉरी रमन आ, मोहन जो है पैंसठ सेकंड में यहां पाएगा, जबकि रमन पैंसठ सेकंड में यहां पहुंच जाएगा। और जबकि मोहन को पूरा नब्बे सेकंड लगता है, मोहन को यहां से यहां तक कितना लगता है बच्चों, यहां से यहां तक लगता है इसको नब्बे सेकंड। तो नब्बे सेकंड में से पैंसठ सेकंड ये हो गया, तो ये कितने सेकंड की दूरी हो गई इसकी, तो नब्बे में से पैंसठ को घटा दो पच्चीस सेकंड। इसीलिए मैंने कहा आपसे ये पच्चीस सेकंड से हारता है। तो बस हमें, लेकिन इसने समय नहीं पूछा, उसने पूछा रमन मोहन से कितनी दूरी से हारेगा, हमसे इसने डिस्टेंस पूछा है। अगर समय पूछा होता तो हम आंसर कर देते कि ये भाई पच्चीस सेकंड से हारेगा, क्योंकि पैंसठ सेकंड में रमन यहां तक आ पाएगा, ये फिनिश ही कर देगा पूरी रेस को।
और मोहन जब क्या पाएगा यहाँ, और रमन पूरी रेस को यहाँ तक फिनिश ही कर देगा पैंसठ सेकंड में। रमन जो है वो तेज धावक है और मोहन जो है वो स्लो धावक है, तो इसका मतलब मोहन 25 सेकंड से हारेगा। तो मोहन की गति से 25 सेकंड में जो दूरी होगी उससे ये हारेगा। तो बस निकाल दीजिए, मोहन की गति हम निकाल सकते हैं क्योंकि हमें डिस्टेंस भी पता है, समय भी पता है। तो अगर मोहन की गति निकालेंगे तो वो आ जाएगी 1170 मीटर को चलने में से 90 सेकंड लगते हैं, तो 90 सेकंड लगते हैं तो ये आ जाएगा नौ एक दो नौ तीन सत्ताईस, तेरह मीटर पर सेकंड। तो 13 मीटर पर सेकंड की गति से ये 25 सेकंड से हार जाता है, तो दूरी निकालेंगे तो 13 मीटर पर सेकंड की गति से 25 सेकंड में चली दूरी, पच्चीस तिया पिचहत्तर, पाँच सात और पच्चीस और सात बत्तीस, तीन सौ पच्चीस मीटर। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 325 मीटर ए, 325 मीटर। लेकिन ये ग्राफ मैंने आपको समझाने के लिए बनाया है, केवल रमन यहाँ से दौड़ेगा, पच्चीस पैंसठ सेकंड में फिनिश कर देगा, मोहन केवल इस बिंदु पर आ पाएगा, तो ये 25 सेकंड से मोहन हार जाएगा, ये केवल समझाने के लिए। लेकिन पेपर में अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए, देखो बच्चों, अगर आप पेपर में सॉल्व कर रहे हो तो आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए, फिर आपको इतना सॉल्व नहीं करना। पेपर में अगर इतना सॉल्व करा तो फिर हमारा जो एग्जाम है वो विद इन टाइम नहीं हो पाएगा, फिर काम नहीं चल पाएगा भाई। काम कैसे चलाना है ऐसे देखो, जैसे इसने कहा कि 1170 मीटर की दौड़ में रमन पैंसठ सेकंड में पूरी कर लेता है, ये 90 सेकंड लगते हैं मोहन को। तो पहले ये देखो मोहन कितने सेकंड से आ रहा है, तो 90 सेकंड में से मैं माइनस कर देता हूँ पैंसठ सेकंड, इसका मोहन हारा है आपका 25 सेकंड से। मोहन कितने से आ रहा है, 25 सेकंड से। तो इसका मतलब जो दूरी होगी, जितनी दूरी से ये हारेगा वो मोहन की गति से 25 सेकंड की होगी। तो देखो 1170 मीटर को चलने में मोहन को कितना समय लगता है, 90 सेकंड लगते हैं। तो एक सेकंड में कितना चलेगा, तो बटे 90 करना पड़ेगा। भाई 1170 को चलने में 90 सेकंड लगता है, तो एक सेकंड में कितना चलेगा, एक सेकंड में कितना मीटर चलेगा, और 25 सेकंड में चली दूरी निकाल दो तो मल्टीप्लाई 25, कैंसिल करेंगे 13, 13 मल्टीप्लाई 25 करेंगे पाँच छः छब्बीस और दो बत्तीस, तीन सौ पच्चीस, आंसर हो जाएगा फर्स्ट। बस ये अप्रोच होनी चाहिए एग्जाम में सॉल्व करने की। ऐसा नहीं है कि आप ग्राफ बना के पूरा सॉल्व करो। मुझे अभी आपको कंसेप्ट समझाना पड़ रहा है, आपको बताना पड़ रहा है कि कैसे रेस में दौड़ेंगे और कहां पर कौन रह जाएगा और कितनी डिस्टेंस बनेगी, वो सारी चीजें। तो पहले मैं आपको समझाऊंगा अच्छी तरह से, फिर आपको एग्जाम की भी अप्रोच बताऊंगा जल्दी से जल्दी कैसे करना है। चलो प्यारे बच्चों, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। सभी बच्चे आंसर बताएंगे इस क्वेश्चन का क्या होगा, ऑल स्टूडेंट्स बताएंगे। तो चलो डियर स्टूडेंट, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सॉल्व करो इसको जल्दी से। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जैसे मैंने पुराने क्वेश्चन आपको एकदम जो है लाइन बना के रेस दिखा के आपको सॉल्व कराएं, लेकिन एग्जाम में हमें वो चीज नहीं करनी, एग्जाम में जल्दी से जल्दी करना है। वो अप्रोच भी मैं आपको साथ के साथ बताता चलाऊंगा, आपको कोई भी चिंता करने की बात नहीं है। देखो बेटा, अशोक भरत से दो सही दो बटे तीन गुना तेजी से दौड़ता है। यदि अशोक भरत को 160 मीटर की प्रारंभिक बढ़त देता है तो लक्ष्य स्तंभ कितना दूर होना चाहिए ताकि अशोक और भरत एक ही समय में उस स्थान तक पहुंच सके।
Ashok runs two two by three times faster than Bharat. If Ashok gives Bharat an initial lead of 160 meters, how far away should the target post be so that Ashok and Bharat can reach it at the same time? तो देखिए बच्चों, अशोक भरत से दो सही दो बटे तीन गुना तेज है। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया, इसमें आपको ग्राफ बनाने की कोई आवश्यकता नहीं। दो सही दो बटे तीन गुना तेज है तो इसका मतलब तीन दूनी छह और दो आठ बटे तीन हो जाएगा। कौन तेज है भैया? अशोक तेज है। किससे तेज है? भरत से तेज है। तो अशोक और भरत दोनों की गतियों का अनुपात हो जाएगा आठ तीन। यदि अशोक भरत को 160 मीटर की बढ़त देता है तो लक्ष्य स्तंभ तक वो एक ही समय पर पहुँचते हैं। जैसी हमें ये लाइन दी कि दोनों एक ही समय पर पहुँचते हैं तो बेटा समय हो गया कांस्टेंट, और अगर समय कांस्टेंट हो गया तो दूरी चाल के समानुपाती होती है। मतलब अगर इनकी गतियों का अनुपात, अगर इनकी गतियों का अनुपात अशोक और भरत दोनों की गतियों का अनुपात अगर आठ अनुपात तीन है, ये अगर स्पीड रेशियो है तो इनके द्वारा चली गई दूरियों का अनुपात भी भैया आठ अनुपात तीन होगा, आठ अनुपात तीन होगा। और इसको बढ़त दे रहा है ये 160 मीटर की, इसका मतलब जो भरत है इसको 160 मीटर कम चलना पड़ेगा। तो दोनों दूरियों में अंतर पांच रेशियो, पांच रेशियो का मान दिया है 160 मीटर, एक रेशियो का मान हो जाएगा 32। तो उसने पूछा है बताओ भाई रेस कितनी होनी चाहिए, लक्ष्य स्तंभ कितना दूर होना चाहिए। तो अगर हमें लक्ष्य स्तंभ की दूरी निकालनी है तो लक्ष्य स्तंभ को पूरा अशोक तय करेगा, तो आठ रेशियो का मान निकालना पड़ेगा। आठ दूनी सोलह छह एक, तो आठ दूनी सोलह छह एक, आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन मीटर दूरी पर होना चाहिए आपका लक्ष्य स्तंभ। तो दो सौ छप्पन मीटर दूरी पर होना चाहिए। Option B is the correct answer of this question. तो बहुत बढ़िया रेस का क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में तो आपको कुछ भी नहीं करना, केवल गतियों का अनुपात निकालना। गतियों का अनुपात दिया आठ अनुपात तीन और समान समय में स्तंभ पे पहुंचना है। अगर इसको 160 मीटर की स्टार्ट दे दिया जाए, जिसकी गति कम हो स्टार्ट उसको दिया जाता है, तो इसको स्टार्ट दिया जाएगा। तो इसका मतलब जो जिसको स्टार्ट दिया जा रहा है ये 160 मीटर कम चलेगा, तो दोनों दूरियों में अंतर हो जाएगा पांच रेशियो एक सौ साठ। और हमें लक्ष्य निकालना है तो पूरे लक्ष्य को यही चलेगा। अगर आप यहाँ से निकालोगे सर मैं तो तीन रेशियो का मान निकालूंगा, तो तीन रेशियो का मान निकालोगे बच्चों तो आपको 160 मीटर उसमें ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि इसको 160 मीटर आगे खड़ा किया जा रहा है ना। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ सही बच्चे भाई दोस्त जल्दी से। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। linear race के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आप विद इन सेकंड्स फिनिश कर लोगे अगर ये क्लास अच्छे से देख लोगे तो। और जो कंसेप्ट है उसको ध्यान से समझना। मैंने पहले आपको कंसेप्ट समझाया, फिर आपको शॉर्टकट भी बताया कैसे आपको जल्दी करना है उसको। तो देखो 200 मीटर की रेखिक दौड़ में यदि ए बी को 25 मीटर का स्टार्ट देता है तो ए दौड़ में 10 सेकंड से जीत जाता है। तो भाई पहली कंडीशन में क्या होता है कि 200 मीटर की दौड़ है, समझना ध्यान से, पहले कंसेप्ट समझो। 200 मीटर की दौड़ है और इसमें ए और ए जो है वो बी को 25 मीटर का स्टार्ट देता है, मतलब ए स्टार्टिंग पॉइंट से शुरू करेगा और बी जो है इसके 25 मीटर आगे से शुरू।
बी इसके 25 मीटर आगे से शुरू करेगा। तो ए दौड़ को 10 सेकंड से जीतता है, मतलब फिर भी ए जीत जाता है, और कितने सेकंड से? 10 सेकंड से। बी फिर भी पीछे रह जाता है। ए यहाँ पहुंच गया, फिनिश कर लिया, लेकिन फिर भी बी कितना पीछे रह गया भाई? 10 सेकंड पीछे रह गया। अब देखो वैकल्पिक रूप से यदि ए बी को 45 मिनट का स्टार्ट देता, मतलब अगर ए बी को 45 आ, मीटर का स्टार्ट देता, मिनट का नहीं, 45 मीटर, ये डिस्टेंस में है डियर, है ना। ये देखो ए बी को 45 मीटर, ये मिसप्रिंट हो गया है, इसको मीटर कर लो, तो 45 मीटर का स्टार्ट देता है। तो यदि ए बी को जैसे यहाँ पे 25 मीटर दे रहा था, इसकी जगह पे अगर 45 मीटर का स्टार्ट दे दे तो बी को 45 मीटर आगे खड़ा कर दिया जाएगा, ए स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करेगा। अगर शुरुआत देता है तो दौड़ बराबरी में समाप्त हो जाती है। बराबरी का मतलब बी को यहां से यहां तक चलने में और इसको यहां तक यहां तक चलने में दोनों समान समय पर पहुंचते हैं, सेम टाइम पर पहुंचते हैं। तो बस ये तो क्वेश्चन सॉल्व हो गया भाई। कैसे सॉल्व हो गया? अब आप कहोगे सर कैसे सॉल्व हो गया? देखो प्यारे बच्चों, जब ये यहाँ पर 25 मीटर की स्टार्ट मिल रही थी इसको, तब ये 10 सेकंड से हार रहा था, और जब इसको 45 मीटर का स्टार्ट मिल गया तो समय पे पहुंच गया। इसका मतलब ये 10 सेकंड कवर हो गए। तो 10 सेकंड जो कवर हुए वो कितनी दूरी की वजह से कवर हुए? तो देखो 45 मीटर में 25 मीटर का तो इसे मिल ही रहा था, इसका मतलब 45 मीटर पे ये समान पे पहुंच रहे हैं, तो इसका मतलब ये वाली डिस्टेंस 20 मीटर होगी, 20 मीटर होगी, तभी तो ये 20 मीटर से ही हारा होगा ना। 45 मीटर के स्टार्ट पर ये समान समय पर पहुंच रहे हैं और 25 मीटर पे ये पीछे रह रहा है, तो 25 मीटर पे इसका मतलब 20 मीटर पीछे रह रहा होगा। भाई 45 मीटर के स्टार्ट पर समान समय पर पहुंच रहे हैं और 25 मीटर पर ये 10 सेकंड से हार रहा है, तो 45 मीटर और 25 सेकंड में बस 20 मीटर का ही तो अंतर है। तो ये 20 मीटर अगर यहां और होता तो इसका मतलब ये जो 10 सेकंड से हार रहा था वो केवल इस 20 मीटर की वजह से हारा था। इसका मतलब जो बी है, अगर हम बी की गति निकालें तो बी 20 मीटर की दूरी को और 10 सेकंड में तय करता है, तो बी की गति आ जाएगी 2 मीटर पर सेकंड। बी की गति कितनी आ जाएगी? 2 मीटर पर सेकंड। तो दौड़ समाप्त हो जाती है समान समय पर। तो ए 200 मीटर दौड़ कितने समय में पूरी कर सकता है? तो पहले आप ये निकालो कि बी 200 मीटर को कितने समय में पूरी कर सकता है, क्योंकि अगर हम बी का समय निकाल लेंगे 200 मीटर को कितने समय में कर सकता है, तो देखो बच्चों समझो, ध्यान से समझो। तो यहाँ पर देखो ए जो है बी को 45 मीटर की शुरुआत दे रहा है, तो ये समान समय पर पहुंचते हैं। तो बी की गति 2 मीटर पर सेकंड है। अगर बी की गति 2 मीटर पर सेकंड है तो 200 मीटर में कितना समय लेगा ये निकालो। तो अगर बी के द्वारा लिया गया समय निकालें तो 200 मीटर की दौड़ में और 2 मीटर पर सेकंड से कितना समय लगेगा, तो 2 मीटर पर सेकंड से कितना समय लगेगा प्यारे बच्चों, तो ये लगेगा आपको 2 मीटर पर सेकंड से 100 सेकंड का समय लगेगा।
तो कितने समय लगेगा? 100 सेकंड का समय लगेगा। अब बी को 100 सेकंड समय लगता है, लेकिन उसने बी का नहीं ए का पूछा है। अगर ए का पूछा है तो बी का अगर मैं 45 मीटर का समय निकाल के, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक बी को जितना समय लगता है उतना ही ए को यहाँ से यहाँ तक लगता है, तो अगर मैं बी का 45 मीटर का समय निकाल के इसमें से घटा दूँ तो बाकी ए का समय आ जाएगा। तो बी को 45 मीटर में कितना समय लगेगा? तो 45 मीटर बटे दो, तो बी को लगेगा 22.5। तो 22.5 बस इसमें से घटा दीजिए, इसमें से घटाएँगे तो कितना समय बचेगा हमारा? 77.5। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 77.5 second. D option is the correct answer of this question, 77.5 second. ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है रेस का। इसमें कह रहा है ये एक किलोमीटर की सीधी दौड़ में पी क्यू को 120 मीटर या 30 सेकंड से हरा देता है, तो पी दौड़ को पूरा करने में कितना समय लिया है? पी ने दौड़ को पूरा करने में कितना समय लिया है? ये तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया। एक किलोमीटर की दौड़ है टोटल, और एक किलोमीटर की दौड़ में पी क्यू को 120 मीटर या 30 सेकंड से हरा देता है। मतलब पी और क्यू को एक साथ दौड़ा दो, और एक साथ दौड़ा दोगे तो पी तो यहाँ पहुँच जाएगा लेकिन क्यू पीछे रह जाएगा, और क्यू जो पीछे रहता है वो या तो 120 मीटर है और या वो आपका 30 सेकंड है। ठीक है, तो यहाँ से देखो क्यू की ये जो 120 मीटर दूरी है 30 सेकंड की है, यहाँ से आप क्यू की गति निकालते हो तो क्यू की गति आएगी एक सौ बीस बटे तीस इक्वल टू चार मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो चार मीटर पर सेकंड से क्यू को कितना समय लगेगा एक किलोमीटर चलने में? तो अगर हम क्यू का समय निकालेंगे एक किलोमीटर में तो एक किलोमीटर का मतलब है एक हज़ार मीटर और बटे चार, चार से भाग देंगे, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, दो सौ पचास सेकंड। तो क्यू को 250 लग रहे हैं और ये 30 सेकंड से हार रहा है, तो इसका मतलब पी को 30 सेकंड कम लगेंगे। तो पी को 30 सेकंड कम लगेंगे तो कितना समय लगेगा? 220 सेकंड। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा 220 seconds. Option A is the correct answer of this question. ठीक है डियर स्टूडेंट, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। बताइए, लाइन, लाइन linear race का ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को आप करके linear race के जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बस कंसेप्ट ध्यान रखना, क्योंकि ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन यही आएँगे, क्वेश्चन चेंज भी आ सकते हैं, लेकिन कंसेप्ट यही होगा टाइम एंड डिस्टेंस वाला। तो देखो एक किलोमीटर की दूरी तीन मिनट दस सेकंड में तय करता है और बी समान दूरी तीन मिनट बीस सेकंड में तय करता है, तो कितनी दूरी से ए बी को हराता है? तो इस समय से तो आप बता सकते हो डायरेक्टली कि ये तीन मिनट दस सेकंड लग रहे हैं इसको, इसको तीन मिनट बीस सेकंड लग रहे हैं, तो इसका मतलब ये दस सेकंड से हारेगा। तो दस सेकंड से हारेगा तो बी की गति से, तो देखो एक किलोमीटर की दौड़ में, तो एक किलोमीटर को हम लिख सकते हैं एक हजार मीटर, एक हजार मीटर में बी को कितना समय लगता है? तीन मिनट और बीस सेकंड। एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं तो साठ या एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी प्लस बीस कितना हो गया? दो सौ।
तो 200 सेकंड, तो 200 सेकंड के हिसाब से गति कितनी हो जाएगी, 5 मीटर पर सेकंड। तो बी की गति 5 मीटर पर सेकंड आ गई। बी की गति कितनी आ गई, 5 मीटर पर सेकंड। और कितने सेकंड से हारा है, 10 सेकंड से। तो बस 10 सेकंड में चली दूरी निकाल दो, उतने मीटर से हारेगा। तो कितने मीटर से हार जाएगा, 50 मीटर से। 50 मीटर कौन सा ऑप्शन है बच्चे, B option. B option is the correct answer in this question. तो बड़े आसान सा है, आपको कभी समय से देता है कि वो इतने समय से हार जाएगा, कभी देता है इतनी दूरी से हार जाएगा। चाहे समय से दे चाहे दूरी से दो, जो डिस्टेंस होती है वो उतनी ही समय में चली हुई होती है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो ये linear race के जो भी क्वेश्चंस थे, जो भी संभावनाएं थी, वो हमने इस क्लास में कंप्लीट किए। और रेस का जो वृत्तीय रेस है उसका मैं ऑलरेडी क्लास आपको दे चुका हूँ। यहाँ से आगे नेक्स्ट चलेंगे आगे टॉपिक्स में। रेस का कंसेप्ट आपका इन दो क्लासों में खत्म होता है, linear race और सर्कुलर रेस। अगर दो क्लास आप कर लोगे तो रेस का कोई क्वेश्चन आपसे नहीं बचेगा। बाकी हमारे प्यारे बच्चे जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें। SD Career YouTube channel को लगातार लाइक करते रहो, शेयर करते रहो। उसके अलावा like share subscribe, do like share and subscribe our YouTube channel SD Career. Thank you very much all of you dear student.